नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने online institute target with Alok में। मैं रवि तिवारी। खंड शिक्षा अधिकारी दो हज़ार उन्नीस बीस की परीक्षा को लेकर एक वीडियो कल हम लोगों ने डाला था। उस वीडियो के नीचे आप लोगों ने अनेकों कमेंट किए, बहुत सकारात्मक कमेंट किए, लेकिन कई कमेंट बहुत सारे प्रश्नों को लिए हुए थे जो आपके मन में शंकाएं हैं और जो भ्रम है। इसको लेकर एक विस्तृत नोटिफिकेशन कल शाम को आ भी गया, तो हम लोगों ने सोचा कि एक और वीडियो के माध्यम से आपके सभी प्रश्नों और शंकाओं को दूर किया जा सके, जिससे आप अच्छे से फॉर्म भर सकें और आप अपनी तैयारी में लग सकें। तो आज के वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि सबसे पहले तो आपके मन में जो सबसे बड़ा प्रश्न है कि सर कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है, किस किस के पास एलिजिबिलिटी है इस फॉर्म को भरने की, पहले तो उन बिंदुओं को स्पष्ट करेंगे और दूसरा इसका पाठ्यक्रम क्या है, इन बिंदुओं को भी स्पष्ट किया जाएगा और योजनाओं के बारे में भी बात करेंगे। कौन कौन फॉर्म भर सकता है इसको लेकर मैं आपको बता दूं कि जो आपका नोटिफिकेशन आया है उस नोटिफिकेशन में एलिजिबिलिटी को लेकर कुछ जो भ्रम है उसके लिए हम लोगों द्वारा कमीशन से संपर्क किया गया था, एक समूह द्वारा हम लोगों के, तो वहां से कुछ संदर्भ हमें प्राप्त हुए हैं और कुछ संदर्भ हमें मंडे को और स्पष्ट हो जाएंगे तो मैं चीजों को क्लियर कर दूंगा। हालांकि बहुत कुछ चीजें बिल्कुल साफ हो चुकी हैं जिनके बारे में बात करूंगा। इसके अलावा फिर हम लोग बात करेंगे कि प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा का अलग अलग पाठ्यक्रम क्या है, किस लेवल की आप लोगों को पढ़ाई करनी है, किस तरीके से आपकी तैयारी शुरू होनी है, इन सब बिंदुओं पर भी बात करेंगे। तो पहले हिस्से को शुरू करते हैं पाठ्यक्रम से और इसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, फॉर्म को भरने की एलिजिबिलिटी किसके पास है। आइए पहले हिस्से की शुरुआत करते हैं पाठ्यक्रम से। खंड शिक्षा अधिकारी के रूप में एक प्रतिष्ठित पद आपके सामने है, एक ऐसी नौकरी जो बहुत शानदार है और एक मौका जो आपके सामने आया है। लेकिन इसके इसका अगर हम पाठ्यक्रम देखते हैं तो ये पाठ्यक्रम उतना आसान नहीं है, क्योंकि लोक सेवा आयोग इसको आयोजित करा रहा है। तो लोक सेवा आयोग जिन परीक्षाओं को आयोजन का आयोजन करता है उनका अपना एक स्तर होता है। इसके सिलेबस को देखने पर प्रतीत होता है कि लोअर पी सी एस का जो पाठ्यक्रम आपका था या आप समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी की जो परीक्षा देते हैं, लगभग उसी प्रकार का सिलेबस इसका जो है बनाया गया है। जो पी सी एस के सिलेबस से तो थोड़ा सा नीचे है, लेकिन सामान्य परीक्षाएं जो आपकी यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा आयोजित होती हैं उनसे काफी ऊपर है। कुछ विशिष्ट बिंदु भी आपके सिलेबस में डाले गए हैं जो स्पेशल सब्जेक्ट है, स्पेशल फीचर है, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस हम लोगों के सामने है, सबसे पहले इसकी बात हम लोग प्रारंभ करते हैं। यहां पर अगर हम लोग देखें इस परीक्षा के लिए तो कुल प्रश्नों की संख्या प्रारंभिक परीक्षा में एक सौ बीस आपकी होगी, है ना। दो घंटे का समय है यहां पर, है ना, और तीन सौ नंबर का ये पेपर है। एक सौ बीस कुल प्रश्न है, दो घंटे का समय, तीन सौ नंबर का पेपर है। सामान्य विज्ञान, जनरल साइंस, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एक कॉमन सब्जेक्ट है जी एस के, आप जानते हैं। भारतीय राजतंत्र और अर्थव्यवस्था को एक साथ लिखा गया है, इसका मतलब संविधान की कहीं अलग से चर्चा नहीं है, बल्कि भारतीय राजतंत्र एवं अर्थव्यवस्था को एक साथ लिखा गया है।
कृषि वाणिज्य व्यापार को फोकस किया गया है अलग से, इसका मतलब ये आपको पढ़ना होगा। जनसंख्या एवं नगरीकरण ये आप पढ़ते ही हैं भूगोल के हिस्से में, इसको भी आपको पढ़ना है। विश्व का भूगोल एवं भारत का भूगोल, करंट अफेयर्स अलग से लिखा गया है, यहां पर करंट अफेयर्स की अच्छी भूमिका होगी। सामान्य बौद्धिक एवं तार्किक क्षमता, जैसे आप अलग अलग पेपर पीसीएस में देते हैं कि सीसेट का पेपर अलग देते हैं और जीएस का पेपर अलग देते हैं, यहां पर BEO की परीक्षा में कंबाइंड सेट किया गया है। यहां पर दो अंतर है, जब आप पीसीएस की परीक्षा देते हैं तो सीसेट आपका क्वालिफाइंग होता है, लेकिन यहां पर क्वालिफाइंग नेचर नहीं है। यहां पर मैथ और रीजनिंग आपकी डिसाइडिंग फैक्टर होने जा रही है, क्योंकि जितना क्वेश्चन आप यहां पे सही करेंगे उतना ही आप यहां पे लीड करेंगे। तो यहां पे देखिए लिखा है सामान्य बौद्धिक क्षमता, ये रीजनिंग का हिस्सा है, यूपी स्पेशल है। प्रारंभिक गणित जो हाई स्कूल स्तर तक की है और उसमें अंकगणित, बीजगणित और रेखागणित सब है। अगर हम इस पूरे पाठ्यक्रम को देखें तो लगभग लगभग जो आपके एक सौ बीस प्रश्न है, एक सौ बीस प्रश्नों को आठ हिस्सों में बांटा गया है। अभी स्पष्ट तो पाठ्यक्रम नहीं आया है कि कहां से कितने प्रश्न आपके होंगे, लेकिन लगभग लगभग हम लोग देखें तो तीन रिप्रेजेंटेशन इस खंड में होंगे। एक मैथ रीजनिंग का रिप्रेजेंटेशन होगा और एक आपका जीएस का रिप्रेजेंटेशन होगा और एक आपका करंट अफेयर्स और यूपी स्पेशल का रिप्रेजेंटेशन होगा, है ना। तो मैथ और रीजनिंग से जो प्रश्नों की संख्या होगी लगभग लगभग आपकी आधी होगी और आधा आपका क्या होगा यहां पर जीएस होगा, जिसमें करंट अफेयर्स और यूपी स्पेशल शामिल होगा। और यहां पर हम लोग मान लें कि एक सौ बीस में से पचास प्रश्न आपके लगभग लगभग इन हिस्सों से होने चाहिए जो आपके मैथ और रीजनिंग के हिस्से हैं। इसके बाद और विस्तृत जब जो है चीजें आती हैं तो मैं और स्पष्ट इसको करने की आपको कोशिश करूंगा कि इसकी रूपरेखा आपकी परीक्षा की क्या है। मुख्य परीक्षा की यदि बात करें, चूंकि प्रारंभिक परीक्षा में स्पष्ट नहीं किया गया है कि किस विषय से कितने प्रश्न होंगे या किस भाग से कितने प्रश्न होंगे, क्लियर। मुख्य परीक्षा में पहले से ही स्पष्ट कर दिया गया है कि किस भाग से कितने प्रश्न आपके यहां पर होंगे। तो आइए मुख्य परीक्षा की भी एक जल्दी से बात हम लोग कर लेते हैं, क्लियर। अगर हम इसके मुख्य परीक्षा की ओर आपका ध्यान आकृष्ट करें तो देखिए मुख्य परीक्षा में दो पेपर हैं। सबसे पहले पेपर वन की बात करते हैं, ठीक है। तो पेपर वन में भारत का इतिहास है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं संस्कृति है, इसका मतलब आर्ट एंड कल्चर है, क्लियर। यहां पर जो अध्यापक आपको चाहिए वो अध्यापक आपको ऐसे चाहिए जो लिखवा सके, क्वेश्चन को फ्रेम करा सके, क्योंकि सामान्य पृष्ठभूमि पर जब आप फैक्चुअल इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन आपके हल नहीं होंगे, क्योंकि यहां पर मार्किंग आपको कॉपी और लेखन के आधार पर दी जाएगी। वस्तुनिष्ठ प्रकार के जो प्रश्न होते हैं उसमें सीधे सीधे मार्किंग होती है, लेकिन यहां पर कई प्रश्नों को आपको पचास शब्द में लिखना है, कई प्रश्नों को एक सौ पच्चीस शब्द में लिखना है और कई प्रश्नों को पच्चीस ही शब्द में लिखना है। अभी आगे मैं इसकी चर्चा आप लोगों से करता हूं।
तो यहां पर आपको अलग अलग तरीके से अध्यापकों की जरूरत होगी जिसकी लेखन शैली अच्छी हो। अगर एक सौ पच्चीस शब्द आपको लिखने हैं तो वो एक सौ पच्चीस शब्द इतने मारक हो कि दस नंबर का अगर प्रश्न है तो एग्जामिनर बाध्य हो जाए उसमें आठ नंबर देने के लिए। मैं अगले दो तीन दिन में कुछ हिस्सों के मेंस की आपको राइटिंग भी बताऊंगा कि कैसे इन प्रश्नों को मेंस में आपको लिखना है और कैसे कंक्लूड करके हम कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को लिख के प्राप्त कर सकते हैं। जब मुख्य परीक्षा की आपकी क्लास होगी, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा का बैच हम लोग एक साथ लेके आएंगे, तो मुख्य परीक्षा की क्लास होगी, तो मुख्य परीक्षा में बहुत सारे हिस्से में स्वयं आपको कवर कराऊंगा। इसमें से लगभग चार भाग प्रारंभिक परीक्षा के तो नहीं, लेकिन मुख्य परीक्षा के लगभग चार भाग में मैं स्वयं आपके साथ उपस्थित रहूंगा और मैं आपको कवर कराऊंगा। यहां पर देखिए आप लोग, भारत का इतिहास है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं संस्कृति है, भारतीय राजनीति एवं कृषि है। जैसे ये हिस्सा मैं आपको कवर कराऊंगा, क्लियर है। और भी इसमें से कई हिस्से मैं आपको अभी कवर कराऊंगा, क्लियर। भारत एवं विश्व के वर्तमान संदर्भ, भारतीय अर्थशास्त्र, अंतर्राष्ट्रीय मामले एवं संस्थाएं, ये हिस्सा मैं आपको कवर कराऊंगा, क्लियर। फिर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, साइंस एंड टेक है, शिक्षा में अद्यतन विकास, ये हिस्सा मैं आपको कवर कराऊंगा स्वयं। उत्तर प्रदेश है, है ना, भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं संस्कृति, है ना। यहां से देखें तो ये पूरा जी एस का आपका पोर्शन है। इन हिस्सों में देखूंगा कि कितनी मैं आपकी ज्यादा से ज्यादा मदद कर सकूं, उतनी मदद मैं आपकी करूंगा। तो यहां पर एक आपको गुणवत्तापूर्ण शिक्षण चाहिए जो आपको क्या करे, अंतिम चयन में भूमिका निभा सके। और यहां पर आपकी भूमिका बहुत जरूरी है, क्योंकि प्री और मेंस का जो दो आपका हिस्सा बांटा गया है उसमें प्रश्नों में विविधता होगी, उसके स्टैंडर्ड में विविधता होगी, तो हम एक ही तरीके से सारी चीजों की तैयारी नहीं कर सकते। यहां पर अगर आप प्रतिदिन तीन घंटे प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं तो दो घंटे मुख्य परीक्षा की तैयारी आपको डेली जरूर करनी पड़ेगी, क्योंकि आप एक ऐसा सेगमेंट लेके चलिए कि आपको अलग अलग दोनों तैयारी न करनी पड़े। प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा की तैयारी बिल्कुल आपकी एक साथ हो जाए। आप कंप्लीट खंड शिक्षा अधिकारी की तैयारी प्रारंभ करिए। जो अच्छे परीक्षार्थी होते हैं, प्रारंभिक परीक्षा का जो नेचर है लगभग लगभग उस नेचर पे आपने शुरू से ही पढ़ाई की है, तो वहां पर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। और जो थोड़ी बहुत दिक्कत मैथ रीजनिंग में होगी वो हम लोग पूरी कर लेंगे। बैच कंप्लीट है होगा आपका, उसमें प्रारंभिक परीक्षा का भी हिस्सा होगा और मेंस परीक्षा का भी हिस्सा होगा, तो कंप्लीट ही बैच होगा। लेकिन मेंस के लिए आपको थोड़ा सा अलग से फोकस करने की जरूरत है। यदि हम प्रश्नों की बात करें तो प्रश्नों को देखिए चार खंडों में बांटा गया है। दस प्रश्न आपके सामान्य उत्तरीय हैं जो एक सौ पच्चीस शब्द में लिखने हैं, दस अंक के, मतलब सौ नंबर आपके यहां से कवर हो रहे हैं। तो ये एक सौ पच्चीस शब्दों में आपको जो प्रश्न लिखने हैं, ये लेखन शैली का विकास आपको करना है, कैसे लिखने हैं, क्योंकि अभी तक जब आप मुख्य परीक्षा भी देते थे तो ऑब्जेक्टिव टाइप में देते थे, लेकिन यहां पर डिस्क्रिप्टिव टाइप में आपको परीक्षा देनी है, तो ये आपके लिए एक चुनौती हो सकती है। क्लियर। दूसरा, लघु उत्तरीय प्रश्न भी आपको दस करने हैं जो पचास शब्द में लिखने हैं, छह अंक के हैं। अब पचास शब्द में कितना लिखा जाए, चार पांच लाइन में, कि हमारी चीजें पुष्ट हो जाएं और हम अच्छे से अपने उत्तर को फ्रेम कर सकें। बीस अति लघु उत्तरीय प्रश्न है जो पच्चीस शब्द के हैं, प्रत्येक के लिए दो अंक हैं। इस प्रकार से अगर हम लोग देखें तो हर तरीके का वेरिएशन यहां पे मुख्य परीक्षा में किया गया है। चालीस प्रश्न हैं और चालीसों अनिवार्य हैं जो चार खंड में आपके विभाजित होंगे। क्लियर? तो यहां पे कंप्लीट तैयारी की आप लोगों को जरूरत है। आप लोग अगर तैयारी प्रारंभ कर रहे हैं तो कंप्लीट तैयारी को शुरुआत से ही प्रारंभ करें। इसके बाद जब हम दूसरे प्रश्न पत्र की तरफ बढ़ते हैं तो दूसरे प्रश्न पत्र में सामान्य हिंदी और सामान्य निबंध है, यह भी दो सौ अंक का है, तीन घंटे का है। क्लियर? सौ अंक का आपको हिंदी तैयार करना है और सौ अंक का आपको निबंध तैयार करना है। तो हिंदी और निबंध की तैयारी भी आपको प्रारंभ से बहुत अच्छी करनी है, बहुत अच्छे एक्सपर्ट्स के साथ करनी है ताकि आपको कोई समस्या ना हो। अगर आप स्वयं से पढ़ रहे हैं तो भी हिंदी का एक स्टैंडर्ड होता है कमीशन की परीक्षाओं का। अगर आपने आर ओ ई आर ओ की हिंदी देखी हो या पी सी एस का जब मुख्य परीक्षा का पेपर होता है उसकी जो हिंदी देखी हो, वहां पर पत्र लेखन से लेकर प्रत्येक चीज को आपको तैयार करना होता है, तो इन चीजों पर भी आपको ध्यान देना है। अब बात करते हैं कि कौन कौन फॉर्म भर सकता है, कमीशन में हम लोगों की क्या बात हुई है, क्या संदर्भित हुआ है कमीशन से हम लोगों को, इस बारे में बात करते हैं ताकि आपकी शंकाएं दूर करने की हम लोग प्रयास करें। आइए, तो देखिए यहां पर मैंने अलग अलग बनाया हुआ है। जो आपका नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन के हिसाब से देखें तो बहुत सारी चीजें यहां पे स्पष्ट नहीं हो पा रही हैं। जिन दो चीजों को लेकर हम लोग कमीशन गए थे वो दूसरा और पांचवा जो आपका अर्हता का पॉइंट है, इन लोगों को लेकर एक समूह में हम लोग कमीशन गए थे। कुछ संदर्भ हमें प्राप्त हुए जो आपसे शेयर करता हूं, कुछ संदर्भ हम लोगों को सोमवार को प्राप्त होंगे तो मैं एक और वीडियो के माध्यम से आप लोगों को शेयर करूंगा। देखिए, Graduate plus B Ed is eligible, साफ साफ लिखा है, क्लियर, कि आपने ग्रेजुएशन किया हो और बीएड किया हो तो एलिजिबल। यहां पर एक संशय है, जैसे उसमें हम लोग कहते हैं कि अगर आपने शिक्षा शास्त्र एजुकेशन सब्जेक्ट से बीए किया है तो वो बीएड के इक्विवेलेंट होता है, और अगर आपने एजुकेशन से एमए किया है तो वो एमएड के इक्विवेलेंट होता है। क्लियर? तो यहां पर जो भाषा लिखी हुई है उस भाषा से स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि बीएड के अतिरिक्त जो एजुकेशन है उसमें एलिजिबिलिटी है या नहीं है। मतलब जिसने बीएड ना किया हो, शिक्षा शास्त्र से जिसने बीए किया हो, क्या वो भी बीएड के इक्विवेलेंट है, उसको कमीशन एलिजिबल मान रहा है या तो नहीं मान रहा है। तो जो पहला संशय है वो आपका इस पर है। हालांकि मैंने दो पॉइंट पर स्टार बनाया हुआ है, दूसरे पर और पांचवें पर, जिसके संदर्भ हम लोगों को सोमवार को प्रदान करने के लिए कहा गया है। तो सोमवार तक हमें दो पॉइंट पर संशय है, क्योंकि हम अच्छे से जानते हैं कि बीएड के समकक्ष अगर कहा गया है तो बीटीसी बीएड के समकक्ष नहीं होता है, है ना। बीटीसी और बीएड में क्या है, अंतर है। तो थोड़ा सा आपको इसके लिए इंतजार करना होगा, ये चीजें सोमवार को बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी, मैं स्वयं आपको स्पष्ट कर दूंगा। उसके अलावा देखिए, ग्रेजुएट अगर आप लोग हैं प्लस बीएड है, एलिजिबल है हंड्रेड परसेंट, इस पॉइंट में कोई संशय नहीं है। अब ग्रेजुएशन प्लस बी टी सी या डी एल एड अगर आप है, एलिजिबिलिटी है कि नहीं है, जहां तक नोटिफिकेशन की भाषा है उसको देख के लग रहा है बिल्कुल एलिजिबिलिटी है। समकक्ष लिखा है, अब बीएड के समकक्ष बी टी सी को मानना है कि नहीं मानना है, आप लोगों ने भी बीएड और बी टी सी किया है और आप भी ये मानते हैं कि इसकी समकक्षता है कि नहीं है, तो इसके लिए आपको एक दिन बस इंतजार करिए। सोमवार को मैं इन चीजों को बिल्कुल स्पष्ट करने की कोशिश करूंगा, बिल्कुल भ्रम की स्थिति से बचाते हुए आपको ये बात कह रहा हूं। मैं स्वयं इसके लिए कमीशन जा रहा हूं, गया था और सोमवार को फिर से जाके इन चीजों को आपको स्पष्ट करने की कोशिश करूंगा। तीसरा, Graduation plus L T diploma is eligible, साफ साफ लिखा है। ग्रेजुएशन प्लस डिपार्टमेंटल सर्टिफिकेट अगर आपने लिया है, ये भी साफ साफ लिखा है, तो वही आपको इन बेसिक एजुकेशन, तो आपने ये दोनों भी किया है। चूंकि इसको बी टी सी के इक्विवेलेंट माना जाता है, तब भी आपकी अर्हता को पूरा कर रहा है। पांचवें वाले पे फिर स्टार है, क्योंकि हम कहते हैं कि बीए बीए अगर आपने बीए किया है एजुकेशन से तो वो बीएड के इक्विवेलेंट होता है, और एमए किया तो एमएड के इक्विवेलेंट होता है। उस हिसाब से लिखा भी है कि शिक्षा शास्त्र से स्नातक, इसमें भी वेरिएशन है। देखिए, अगर हम स्वयं से बहुत कुछ मान लें तो हम बहुत कुछ स्पष्ट कर सकते हैं, लेकिन जो तथ्य है उनकी अगर हम बारीकी से जांच करें तो थोड़ा सा सोचने की जरूरत है। तो दूसरी अर्हता और पांचवी अर्हता पर थोड़ा सा संशय है, बाकी पहली, तीसरी और चौथी अर्हता बिल्कुल क्लियर है कि ये सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं। क्लियर। जो फाइनल ईयर में है, जैसे बहुत सारी बातें आई कि सर हम फाइनल ईयर में हम भर सकते हैं कि नहीं भर सकते, आपने उस तिथि तक कर लिया हो, उसमें साफ साफ लिखा है, अपीयरिंग वाला मामला नहीं है कि आपने उस तिथि तक ये अर्हता प्राप्त कर ली हो, है ना। तो आप उसको एक बार देख लीजिए कि कब आपका बीएड बी टी सी पूरा हो रहा है, अगर योग्यता है तो उस हिसाब से फिर आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। क्लियर। तो ये एक महत्वपूर्ण जो है परीक्षा थी जिस बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने जो है यहाँ पर जो है मैं लेके आया था। अब इस हिसाब से देखें, देखिए इस परीक्षा में अभी समय सीमा के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो जिस हिसाब से सिलेबस है, हमें लगभग प्री और मेंस तैयार करने के लिए एक सौ बीस दिन की जरूरत है। क्लियर है? मैं आपको स्पष्ट कर दूं, संस्थान द्वारा एक जबरदस्त और योग्य टीम के साथ इसका बैच चलाया जाएगा, जिसमें मैं स्वयं रहूंगा और मैं पूरी जिम्मेदारी इस बैच की लूंगा, है ना। जल्दी हम लोग इस बैच की रूपरेखा को तैयार कर रहे हैं। जो शिक्षक भी होंगे वो कुछ अलग तरीके से शिक्षक आपको आपको यहां पर देखने को मिलेंगे, जिससे कि जो बैच आपका आ रहा है उसमें मेंस की पृष्ठभूमि को पूरा किया जा सके, या जिन शिक्षकों ने इससे पहले मेंस पढ़ाया हो उनको दस बारह बारह वर्ष का अनुभव हो, ऐसे शिक्षक आपको मिलेंगे जो लगातार मुख्य परीक्षा में क्वेश्चंस लिखवाते रहे हैं, क्योंकि वो चालीस प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वो हिंदी का हिस्सा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, वो निबंध का हिस्सा बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप पूरे उत्तर भारत में, उत्तर प्रदेश में कहीं भी हो, अगर आप इस परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हम लोगों के साथ बने रहिए।
कोई भी बैच से संबंधित सूचना के लिए आप नीचे स्क्रॉलिंग पे जो नंबर दिए जा रहे हैं इन नंबर्स पर फोन कर सकते हैं। बैच लगभग हम लोग जनवरी के पहले सप्ताह से शुरू करेंगे। बाकी बाईस तारीख तक अभी आप टेट में व्यस्त रहिए। बाईस तेईस तारीख के बाद हम लोग इसकी और सूचना देंगे। बाकी प्रतिदिन किसी न किसी वीडियो के माध्यम से मैं स्वयं आपके समक्ष बना रहूंगा। मेंस में मेरी स्वयं की भूमिका होगी। मैं अपनी भूमिका को निश्चित कर रहा हूं कि कितना मैं मदद ज्यादा से ज्यादा मेंस में आपको स्वयं से कर सकता हूं, तो वो भूमिका मेरी मेंस में भी रहेगी। आप सभी के समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये स्नेह जो आप हमको लोगों को देते हैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि कई चीजें आपको क्लियर हो चुकी होंगी पाठ्यक्रम के तौर पर और योग्यता के तौर पर। बाकी जो चीजें हैं वो सोमवार तक मैं आपको स्पष्ट करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। कोई भ्रामक जानकारी नहीं है, जो किसी को क्लियर नहीं है वो आपको भी क्लियर नहीं है। उसके लिए अंतिम उपाय कमीशन ही है, तो कमीशन में जाकर रिक्वेस्ट किया गया। सोमवार को जब स्पष्टीकरण कुछ मिलता है तो आप लोगों को तुरंत इन चीजों को स्पष्ट किया जाएगा। तब तक किसी तरह के भ्रम में आप लोग ना रहें, अच्छे से पढ़ाई करें। जो लोग कल पी सी एस का पेपर देने जा रहे हैं उनके सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। TARGET with Alok online institute की तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। जो कल पी सी एस के पेपर में शामिल हो रहे हैं, मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं, हमारा संस्थान प्रार्थना करता है कि आप सफल हो और कल का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहे और कल का दिन सफलता की एक नई इबारत लिख के आप लोगों के लिए आए। मेरी तरफ से आप इतना ही। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।